हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे SSC CGL 2017 tier 1 के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। और ये सेट 22 है। ये पेपर हुआ था 16/8/2017 को इवनिंग शिफ्ट में। तो इसके सारे क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे। ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की मैं सीरीज चला रहा हूँ SSC के सभी एग्जाम्स के लिए। इसमें हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डिटेल में डिस्कस करते हैं। और यदि आप SSC CGL 2017 के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस यानी 43 सेट का पूरा सॉल्यूशन आप लेना चाहते हैं, इसमें 1075 क्वेश्चन को मैंने डायरेक्टली एक्सप्लेन किया है और करीब 3000 क्वेश्चंस को मैंने इनडायरेक्टली एक्सप्लेन किया है। 3000 क्वेश्चन का मतलब है कि जो चारों ऑप्शंस होते हैं उनको भी मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया है। इसमें टोटल Pre के 43 सेट हैं, टीयर 2 के 2 सेट हैं, टीयर 3 के इसमें 2 सेट हैं। इस तरीके से 47 सेट्स हैं। करीब 3000 क्वेश्चंस का, रियल क्वेश्चंस का आपको डिटेल वीडियो सॉल्यूशन इसमें आपको मिलेगा। इसका प्राइस केवल 490 रुपीज़ है, 490 रुपये में इसको आप examinee.in website से ले सकते हैं। और इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा। इस वीडियो कोर्स का जो वैलिडिटी रहेगा वो एक साल तक रहेगा। एक साल तक इन वीडियो सॉल्यूशंस को आप कितनी भी बार रिपीट कर करके देख सकते हैं। और SSC के सभी एग्जाम्स के लिए तैयारी के लिए ये एक आपके लिए रामबाण साबित होगा, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे क्वेश्चंस को मैंने डायरेक्टली और इनडायरेक्टली मैंने डिस्कस किया है। तो एक स्मार्ट ट्रिक रहेगी, यदि आप सीरियस एस्पिरेंट हैं SSC के किसी भी एग्जाम के लिए, तो इस स्मार्ट तरीके से आप तैयारी करें और बहुत ही बेहतरीन आपका स्कोर आएगा। चलिए देखते हैं अब इन क्वेश्चंस को। देखिए, ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। He did not go to the temple on foot, he went there by the car. Simple question है, ये ज़्यादा कठिन क्वेश्चन नहीं है। He did not go, ये यहाँ तक सही है क्योंकि इसमें डिड के साथ फर्स्ट फॉर्म लगाई है तो यहाँ पर सही है। To the temple on foot, on foot भी एक फ्रेज होता है तो ये सही है। लेकिन at the same time by car, by road, by air, ये भी फ्रेजेस होते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या लिखा है, बाय the car, तो इसलिए बाय कार बोलेंगे हम, बाय the car नहीं बोलेंगे। और सी इसमें आपका सही आंसर होगा क्योंकि इसमें we are not talking about any specific car, we are talking about car in general, तो इसलिए इसमें बाय कार हम बोलेंगे। कुछ कुछ फ्रेजेस होते हैं जिनमें हम आर्टिकल्स का प्रयोग नहीं करते। For example, to lose heart, निराश हो जाना, ठीक है। टू गिव ईयर, ध्यान से सुनना। एट होम, घर पर। By mistake, by car, by road, by air, इस तरीके से इन फ्रेजेस में हम आर्टिकल्स का प्रयोग नहीं करते। तो यहां पर आपका आंसर होगा सी। क्वेश्चन नंबर सेकंड हम देखते हैं। She ascended to the throne at the early age of 7, मतलब 7 साल की एज पर उसने अपना सिंहासन जो था, अपनी गद्दी जो थी, उसने उस पर कब्जा कर लिया था। असेंड का मतलब होता है चढ़ना, डिसेंड का मतलब होता है उतरना। असेंडिंग और डिसेंडिंग, ठीक है, असेंडिंग ऑर्डर और डिसेंडिंग ऑर्डर आपने सुने होंगे।
लेकिन असेंड के बाद हम टू का प्रयोग नहीं करते, असेंड के बाद डायरेक्ट वर्ब आती है, क्योंकि असेंड एक ट्रांजिटिव वर्ब है। असेंडिंग the throne, इस तरह से हम बोलेंगे, तो असेंडिंग टू हम नहीं बोलेंगे। ये काफी अच्छा क्वेश्चन है, इसमें टू का प्रयोग यहाँ पर नहीं होगा, इस प्रपोजिशन का प्रयोग इसमें नहीं होगा, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट आएगा असेंड के बाद, ठीक है। तो इसमें आपका जो आंसर होगा वो होगा बी। चलिए अब हम आगे देखते हैं। Neha mother was annoyed with her as she could not. Annoyed का मतलब होता है उससे नाराज होना। नेहा की मदर उससे नाराज थी क्योंकि वो कुछ नहीं कर सकी। She could not her examination. तो यहाँ पर कॉमन आप अप्लाई करें तो इसका सिंपल सा मतलब हो she could not pass her exam, क्योंकि यदि पास हो जाती वो तो उसकी मदर एनॉयड नहीं होती, लेकिन पास नहीं हो पाई इसलिए उसकी मदर एनॉयड है। तो पास के रिलेटेड एक फ्रेजल वर्ब यहाँ पर आपको चाहिए, और पास के रिलेटेड एक फ्रेजल वर्ब जो है वो है गेट थ्रू। गेट थ्रू मतलब किसी भी चीज़ में सफलता प्राप्त करना, उसको हम बोलते हैं गेट थ्रू। गेट ऑफ का मतलब होता है किसी जगह को छोड़कर जाना, यात्रा शुरू करना। गेट ऑन का मतलब तरक्की करना, how are you getting on मतलब किस तरीके से आप प्रोग्रेस कर रहे हैं। गेट ऑन विद भी होता है। गेट ऑन विद का मतलब होता है किसी व्यक्ति के साथ आपका अच्छा तालमेल होना या अच्छी फ्रेंडशिप होना, गेट ऑन विद। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं चारों ऑप्शंस आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर रहा हूँ, और इसी तरीके से मैंने जो एक्सप्लेनेशन दिया है वो प्रीवियस ईयर वीडियो सॉल्यूशंस में दिया है, वहाँ पर आप उसको examinee.in website से उसको आप ले सकते हैं और बहुत ही डिटेल में सारे क्वेश्चंस का, सारे ऑप्शंस का सॉल्यूशन वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो गेट थ्रू यहाँ पर इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं। I shall her if she apologises to me for her misbehaviour, मतलब मैं उसको माफ कर सकता हूँ या कर सकती हूँ यदि वो मुझसे माफी मांग ले तो। एपोलॉजी का मतलब होता है माफी मांगना, ठीक है। तो यहां पर देखिए पनिश नहीं होगा, I shall punish हर, यदि वो आपसे माफी मांगेगी तो आप उसको पनिश क्यों करेंगे, तो पनिश तो बिल्कुल नहीं आएगा इसमें। रेप्रीमांड भी नहीं आएगा, रेप्रीमांड का मतलब होता है डांटना। फॉरगिव या पार्डन का मतलब होता है माफ करना, इन दोनों में से एक वर्ड आ सकता है। लेकिन पार्डन यहाँ पर इसलिए नहीं आएगा क्योंकि पार्डन एक ऑफिशियल सेंस में यूज होता है, एक ऑफिशियल वर्ड है। पार्डन करने का काम गवर्नमेंट का होता है या किसी ऑर्गेनाइजेशन का होता है, ठीक है। जैसे राष्ट्रपति पार्डन कर सकता है किसी व्यक्ति को, उसको जी फांसी की सजा मिली है, पार्डन एक ऑफिशियल वर्ड है, फॉरगिव एक जनरल वर्ड है। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा आपका forgive. I shall forgive her if she apologises to me for her misbehaviour. Question number 5 देखते हैं, इब्यूलिएंट। अब इब्यूलिएंट का मतलब क्या होता है? इब्यूलिएंट का मतलब होता है कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है, चीयरफुल है, खुश है, हैप्पी है, उसको हम बोलते हैं इब्यूलिएंट। इसकी स्पेलिंग भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है SSC के एग्जाम्स के लिए। और यहाँ पर आपका सही आंसर होगा इंथुजियास्टिक, इब्यूलिएंट का। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कितने डिटेल में मैंने सारे ऑप्शंस को एक्सप्लेन किया है। इब्यूलिएंट का अर्थ होता है चीयरफुल, ठीक है। डिसीटफुल मतलब जो जिसमें धोखाधड़ी है, जो जेन्युइन नहीं है। प्रेजुडिस मतलब जो बायस है, जो जिसमें भेदभाव किया गया है या पक्षपात किया गया है, उसको हम बोलते हैं प्रेजुडिस।
या प्री कंसीव्ड नोशंस को भी हम प्रेजुडिस बोलते हैं, ठीक है। इबुलिएंट का एक मतलब ये भी होता है जो पानी होता है या लिक्विड होता है, समुद्र का पानी, वो काफ़ी काफ़ी एजिटेटेड है, काफ़ी बॉइलिंग स्टेट में है, उसको भी हम इबुलिएंट बोलते हैं। तो इस तरीके से डिसीटफुल मतलब धोखे देने वाला, जो जेन्युइन नहीं है, इनसिंसियरिटी, इंथुजियास्टिक और प्रेजुडिस, चार इसमें दी हैं, तो सही जो आंसर होगा वो होगा आपका इंथुजियास्टिक। ट्रैकुलेंट हम बोलते हैं, इसमें एक्चुअली फेरोसियस, लग्जूरियस, लसियस और डिलीशियस दिया है। लसियस का मतलब जूसी होता है, डिलीशियस या जूसी या सकलेंट, ठीक है। लसियस एक्चुअली हम जूसेस के सेंस में यूज करते हैं, डिलीशियस हम खाने के सेंस में यूज करते हैं। तो डिलीशियस और लसियस दोनों का ही मतलब टेस्टी है। लग्जूरियस मतलब आरामदायक या कंफर्टेबल, फेरोसियस मतलब भयानक या खतरनाक। फेरोसियस जो वर्ड है ये हम वाइल्ड एनिमल्स के लिए यूज करते हैं, लेकिन ट्रकलेंट का एक्चुअली यहाँ पर SSC ने जो आंसर दिया है वो फेरोसियस दिया है, लेकिन ट्रकलेंट एक्चुअली इसका क्लोज नहीं है। ट्रकलेंट एक्चुअली हम एक व्यक्ति के लिए यूज करते हैं जो बैड टेम्पर्ड है, जिसका नेचर खराब है, जो एग्रेसिव है, उसको हम बोलते हैं बैड टेम्पर्ड। लसियस का मतलब डिलीशियस, लग्जूरिएंट, देखिए एक वर्ड मैंने इसमें दिया है लग्जूरिएंट, तो लग्जूरिएंट और लग्जूरियस में आपको कंफ्यूज नहीं होना है। लग्जूरियस का मतलब होता है लेविश या आरामदायक, लग्जूरिएंट का मतलब होता है एबंडेंट या कॉपियस या प्लेंटीफुल, ठीक है। तो लग्जूरिएंट ये वर्ड काफ़ी इंपॉर्टेंट है SSC एग्जाम के लिए। एबंडेंट इसका मतलब है पर्याप्त, और यहाँ पर इसका जो क्लोजेस्ट आंसर है वो है फेरोसियस। निगार्डली ये वर्ड रिपीट हो चुका है। निगार्डली का मतलब होता है कंजूस, ठीक है, जो जेनरस नहीं है, जिसको पैसा खर्च करने में तकलीफ होती है, उसको हम बोलते हैं निगार्डली। तो निगार्डली का यहाँ पर आपको एंटोनिम चाहिए और एंटोनिम होगा इसका जेनरस, क्योंकि जेनरस जो होता है वो पैसा खर्च करता है, डोनेट करता है, इस तरीके से जेनरस इसका सही आंसर होगा निगार्डली का। मिंगी का मतलब ही कंजूस होता है, इनएफिशिएंट जिसमें स्किल्स की कमी है, सिंफुल मतलब जो विकेड है, जो खराब व्यक्ति है, इमोरल है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर मैंने इसके मीनिंग्स को एक्सप्लेन किया है, आप देख सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं डिसीडेंट। डिसीडेंट का क्या मतलब है, पहले इन वर्ड्स को देखते हैं। एलिनेटेड मतलब जो अलग थलग पड़ गया है उसको हम बोलते हैं एलिनिएटेड। आइकोनोक्लास्ट जिसने किसी स्टेब्लिश सिस्टम को तोड़ दिया है, जिसने किसी आइकॉन को तोड़ दिया है। सिर्फ जो लोगों को डिवाइड करना पसंद करता है, जैसे अंग्रेज जो थे वो डिवाइसिव नेचर के थे। ऑर्थोडॉक्स मतलब जो परंपरावादी है। तो डिसीडेंट एक्चुअली परंपरावादी नहीं होता, वो एक सिस्टम को तोड़ने का काम करता है, वो ऑर्थोडॉक्स नहीं होता। तो इसलिए इसका जो एंटोनिम होगा वो होगा ऑर्थोडॉक्स, ठीक है। यहाँ पर ये सारे वर्ड मीनिंग मैंने डिटेल में दिए हैं, इनको हम डिस्कस कर लेते हैं।
सेम इसी तरीके का सॉल्यूशन, इससे भी अच्छा सॉल्यूशन आपको मेरे वीडियो कोर्स में मिलेगा जो मैंने 43 सेट बनाए हैं। इसके अलावा आप मेरा SSC का जो एक साल का जो कोर्स है उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें मैंने बहुत डिटेल में इंग्लिश लैंग्वेज को एक्सप्लेन किया है। डिसिडेंट का सिनोनिम होगा हेरेटिकल, ठीक है, एंटोनिम होगा orthodox, alienated, make someone feel isolated, iconoclast, एक ऐसा व्यक्ति जो क्रिटिसाइज करता है एस्टेब्लिश सिस्टम को, बोहेमियन का मतलब भी अनऑर्थोडॉक्स होता है, डिवाइसिव। तो इस तरीके से बहुत ही डिटेल में मैंने यहाँ पर सारी चीज़ें एक्सप्लेन की हैं। चलिए आप आगे देखते हैं इडियम्स और फ्रेजेस का पार्ट। बेयर the palm, ये रिपीट हो चुका है, ये कई पेपर्स में मैंने प्रीवियसली भी इसको एक्सप्लेन किया है। बेयर the palm का मतलब होता है जीत जाना, टू विन इसका सही आंसर होगा, बेयर the palm, ठीक है। आगे देखते हैं to give the devil his due. To devil होता है राक्षस, और इसको यहाँ पर हमने यूज किया है एक बुरे व्यक्ति के लिए, एक ऐसे आदमी के लिए जिसके साथ कोई मेल मिलाप नहीं रखना चाहता या उसका नेचर सही नहीं है, उसको हम बोलते हैं डेविल। तो give the devil his due, due का मतलब है किसी व्यक्ति को क्रेडिट देना। तो एक बेकार व्यक्ति है, उसके अंदर भी कोई अच्छी क्वालिटी होती है, वो भी कुछ अच्छा काम कर सकता है सोसाइटी के लिए। तो उस सेंस में हम to give the devil his due को हम यूज करते हैं। तो इसका आंसर होगा, यहां पर इसका आंसर होगा to give credit to even a notorious person, एक बेकार व्यक्ति को उसका क्रेडिट देना क्योंकि उसने कोई अच्छा काम किया है। यहां पर आप डिटेल में पढ़ सकते हैं, मैंने एक्सप्लेन किया है एग्जाम्पल्स के थ्रू इसको, to give the devil his dues. Sentence improvement में नो सूनर का एक ये क्वेश्चन है, और नो सूनर वाले जो एग्जाम्पल्स जो सेंटेंस होते हैं, नो सूनर एक्चुअली एक नेगेटिव वर्ड है और नेगेटिव वर्ड में इन्वर्जन का जो रूल है वो अप्लाई होता है। इन्वर्जन का मतलब ये है कि नॉर्मली हम सब्जेक्ट को पहले रखते हैं, उसके बाद वर्ब को रखते हैं, subject plus verb plus object. लेकिन इन्वर्जन का मतलब है कि हम वर्ब को पहले रखेंगे, सब्जेक्ट को बाद में रखेंगे। यदि कोई भी नेगेटिव वर्ड से सेंटेंस स्टार्ट होता है तो इसमें इन्वर्जन का रूल अप्लाई होता है। तो यहाँ पर इन्वर्जन का रूल आपका अप्लाई होगा, ठीक है। तो इसमें नो सूनर के बाद हम पहले हेल्पिंग वर्ब को रखेंगे, नो सूनर did हम बोलेंगे, नो सूनर the advertisement नहीं बोलेंगे, no sooner did the advertisement बोलेंगे। पहले इसमें हेल्पिंग वर्ब आएगी और फिर इसमें सब्जेक्ट आएगा। और चूंकि डिड यहाँ पर लगा हुआ है इसलिए डिड के साथ यहाँ पर हम फर्स्ट फॉर्म को यूज करेंगे। तो ये भी आपको देखना है, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और बी इसमें आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं, the equipment is adapted to cotton industry. मतलब ये जो इक्विपमेंट है, ये जो औजार या मशीन है या टूल है, इसको अडेप्ट किया गया है कॉटन इंडस्ट्री के लिए। कॉटन इंडस्ट्री के लिए इसको अडेप्ट किया गया। अडेप्ट मतलब इसमें कुछ मैकेनिकल चेंजेस किए गए हैं। तो इस सेंस में जब हम अडेप्ट को यूज करते हैं तो उसके लिए हम अडेप्ट फॉर का प्रयोग करते हैं। अडेप्टेड टू का मतलब होता है ह्यूमन सिचुएशंस के लिए यूज होता है।
कि आप किसी एनवायरनमेंट में गए और उसके अकॉर्डिंग आपने अपने आप को ढाल लिया या अडेप्ट कर लिया, तो वहाँ पर फिर हम टू लगाते हैं ह्यूमन रिलेटेड सिचुएशंस के लिए। लेकिन ये मैकेनिकल सिचुएशन है, यहाँ पर किसी चीज़ को फिजिकली चेंज किया जा रहा है ताकि वो किसी दूसरे जगह अच्छे तरीके से काम कर सके। So the equipment is adapted for the cotton industry, ये इसका सही आंसर यहाँ पर होगा। और डिटेल में इसका पूरा एक्सप्लेनेशन यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, ये मैंने बहुत ही डिटेल में इसका दिया है। चलिए आगे देखते हैं। ये है one word substitution, one who loads and uploads ships, मतलब शिप्स पर जो माल डालता है और उतारता है, चढ़ाता है और उतारता है, उस व्यक्ति को हम क्या बोलते हैं? उस व्यक्ति को हम बोलते हैं स्टीप डोर। स्टीप डोर यहाँ पर आंसर होगा। ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, SSC में काफ़ी सारे क्वेश्चंस, काफ़ी सारे वर्ड्स रिपीट होते हैं, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को करना एक स्मार्ट ट्रिक हो सकती है। यदि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिटेल में पढ़ते हैं तो वो एक स्मार्ट ट्रिक हो सकती है SSC के सभी एग्जाम्स के लिए। ठीक है, तो स्टीप डोर यहाँ पर सही आंसर होगा। ट्रांसग्रेसर कौन है? ट्रांसग्रेसर जो किसी रूल को तोड़ देता है उसको हम बोलते हैं ट्रांसग्रेशन। लेपिडिस्ट जो प्रेसियस जो स्टोन्स होते हैं, स्टोन्स के साथ जो काम करता है लेपिडिस्ट को बोलते हैं। रेटिसेंट मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो रिजर्व नेचर का है। तो यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर मैंने सारा एक्सप्लेन किया है। Lapidist a person who deals in gemstones, transgressor जो एक रूल को तोड़ता है, स्टीप डोर। तो सारी चीजें मैंने यहाँ पर बहुत ही डिटेल में एक्सप्लेन की है और यहाँ पर आपका आंसर होगा स्टीप डोर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिलीफ और opinion contrary to what is generally accepted. जो जनरली एक्सेप्ट होता है समाज में उसके विरुद्ध, इसके खिलाफ कोई काम करना या कुछ चीज कहना, तो हेयर से इसका सही आंसर होगा, हेयर से इसका सही आंसर होगा। ठीक है, इन्वोकेशन मतलब मदद के लिए गुहार मांगना, इनकॉग्निटो मतलब अपनी आइडेंटिटी को छुपा लेना, मर्सिनरी का मतलब होता है पैसे के लिए काम करना। तो ये सारे वर्ड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, यहाँ पर थोड़ा सा देख लेते हैं। Invocation means the act of asking for help and support, इसका सिनोनिम होगा इनकेंटेशन। इनकॉग्निटो को हम बोलते हैं having one's true identity concealed. Mercenary का मतलब है one who serves merely for wages और मनी, जो व्यक्ति केवल पैसे के लिए काम करता है। हेयर से का मतलब होता है बिलीफ और opinion contrary to orthodox religious beliefs. यहाँ पर आप आराम से पढ़ सकते हैं इसको वीडियो को पॉज करके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Find the incorrectly spelled word. Incorrectly spelled word tomorrow सही है, टेम्परेचर सही है, प्रेफरेबल सही है, अकरेंस में डबल are आता है। एक्चुअली अकरेंस मतलब कोई भी घटना, उसको हम बोलते हैं occurrence, OCCURRENCE ही अकरेंस। तो अकरेंस का स्पेलिंग यहाँ पर गलत है। नेक्स्ट हम देखते हैं find the incorrectly spelled word. Receding, रिसीडिंग में डबल ई नहीं आता, RECDING, receding का अर्थ होता है पीछे हटना, रिसीडिंग का स्पेलिंग गलत है। सीमेट्री, यहाँ पर लोगों को दफन किया जाता है। पैरेललोग्राम मतलब रेक्टेंगल को बोलते हैं। रिहर्सल, ये स्पेलिंग भी इंपॉर्टेंट है रिहर्सल की, तो रिसीडिंग यहाँ पर सही है। पैराजम्बल के क्वेश्चन देखते हैं। पैराजम्बल में केवल आपको लॉजिक अप्लाई करना पड़ता है और यहाँ पर देखिए इफ से सेंटेंस स्टार्ट नहीं हो सकता, लेटस से स्टार्ट हो सकता है, this actually pronoun से स्टार्ट नहीं हो सकता। यहाँ पर हम देखते हैं having discuss the problem and requirement of rural life, let us consider the village artisan. मतलब having discuss the problem and requirement of rural life, rural life की प्रॉब्लम और रिक्वायरमेंट को डिस्कस करने के बाद चलो हम विलेज आर्टिसन की प्रॉब्लम को डिस्कस करते हैं। यानी यहां पर एस और क्यू एक मैंडेटरी पेयर बना रहे हैं और एस और क्यू केवल ऑप्शन ए में है इसमें, ठीक है। पी आर देख लेते हैं। पी आर देखिए यहां पर दिया है दिस, इसका मतलब ये सेंटेंस बाद में आएगा, पहले ये आएगा, मतलब पी आर का भी एक मैंडेटरी पेयर बन रहा है, तो इसका आंसर होगा SQPR। इसका जो आंसर होगा वो होगा SQPR, ठीक है। इसमें भी सेम लॉजिक लगा सकते हैं। प्रैक्टिकल फार्मिंग, these schools, ये प्रोनाउन है, यहाँ से स्टार्ट नहीं होगा, यहाँ से हो सकता है, यहाँ से हो सकता है। Therefore से स्टार्ट नहीं होगा, देयरफॉर बाद में आएगा, तो इन दोनों में से एक से स्टार्ट होगा, या तो यहाँ से या यहाँ से। यहाँ से स्टार्ट करते हैं इसको। Agriculture should be made compulsory in higher secondary schools. Alternatively, the urban students can be taught town planning, industrial planning, etcetera. इसके बाद आप इसमें अर्बन, इसमें एग्रीकल्चर की बात की है, इसमें भी प्रैक्टिकल फार्मिंग की बात करी है, तो RP इसमें एक मैंडेटरी पेयर बना रहे हैं, RP एक मैंडेटरी पेयर बना रहे हैं, और इसके बाद आप ये वाला सेंटेंस जोड़ेंगे और देयरफॉर वाला बाद में आएगा क्योंकि देयरफॉर एक कनेक्टर है। तो इसमें हो जाएगा आपका RP, Q और S, Q और S बाद में एक जुड़ जाएंगे, ये Q और S, तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा RPQS, ये इसमें आंसर हो जाएगा आपका। I saw him leaving the movie theatre, ये पैसिव एक्टिव वॉइस है। I saw him में आई सब्जेक्ट है, सॉ वर्ब है, हिम ऑब्जेक्ट है, तो हिम से बनेगा। एक्चुअली हिम जब इधर जाएगा तो ही हो जाएगा, सॉ का सीन हो जाएगा, तो इसमें हो जाएगा he was seen leaving, he was seen leaving, हाँ he was seen leaving the movie theatre by me, इसमें यही आंसर होगा। He was seen इसमें नहीं है, he was seen इसमें लेकिन टू बी है, टू बी नहीं आएगा, टू बी इंपेरेटिव सेंटेंसेस में आता है और इसमें ये भी नहीं आएगा। इसमें आपका आंसर होगा फर्स्ट।
The principal said be quiet girls, ये नरेशन का क्वेश्चन है और प्रिंसिपल इसमें कमांड दे रहा है, और जो इम्पेरेटिव सेंटेंसेस होते हैं उसमें हम टू का प्रयोग करते हैं। तो बी क्वाइट को हम ये और इसमें हो जाएगा टू बी क्वाइट। तो टू बी क्वाइट का क्वाइट, टू बी क्वाइट इसमें केवल इसमें आ रहा है, इसमें कमांडेड वर्ड भी है। The principal commanded the girls to be quiet, तो इसमें आपका आंसर होगा सी। काफ़ी सरल रहते हैं ये, इनकी यदि आप प्रैक्टिस करते हैं तो काफ़ी इजीली इनमें आप स्कोर कर सकते हैं। क्लोज टेस्ट देखते हैं। Modern man is imprisoned by his time table and his routine, his life is all care. इसमें क्या बोलने की कोशिश कर रहे हैं? इसमें देखिए एक वर्ड आया है, एक की वर्ड है इम्प्रिजन्ड। इम्प्रिजन्ड का मतलब होता है जेल में बंद हो जाना, कैद खाने में कैद हो जाना। तो मॉडर्न मैन जो है, वो आज का जो आदमी है वो इम्प्रिजन्ड है किसके द्वारा? टाइम टेबल के द्वारा और रूटीन के द्वारा। एक रूटीन में बंधा हुआ है, एक टाइम टेबल में वो बंधा हुआ है, ठीक है। अपने घर गृहस्थी के चक्कर में वो फंसा हुआ रहता है कहीं, कुछ वो लाइफ के जो एंजॉयमेंट्स हैं वो उनको नहीं कर पाता वो। Modern man is imprisoned by time table and his routine, his life is all care and, यहाँ पर केयर का इक्विवेलेंट वर्ड आपको चाहिए। विजडम नहीं है, सक्सेस नहीं है, एंग्जाइटी नहीं है, क्योंकि एंग्जाइटी क्या है? एंग्जाइटी एक मेडिकल का टर्म है, इसको एक बीमारी भी हम मानते हैं, तो यहाँ पर किसी बीमारी की बात नहीं हो रही है। केयर से रिलेटेड जो वर्ड है वो है वरी, चिंता फिक्र जिसको हम बोलते हैं, तो वरी यहां पर सही आंसर होगा आपका। Modern man is imprisoned by his time table and his routine, his life is all care and worry. He does not have, इसमें तो टाइम ही आएगा। He does not have time for anything, he does not have time for anything but his duties and occupations for, उसकी जो ड्यूटीज हैं और उसके जो ऑक्यूपेशंस, उसका काम क्या है, वो जो काम धंधा करता है वो किस लिए करता है? काम धंधा करता है कमाने के लिए, पैसा कमाने के लिए। तो मेकिंग मनी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। मिंटिंग मनी नहीं बोलेंगे क्योंकि मिंटिंग का मतलब होता है नेगेटिव सेंस, गलत तरीके से पैसा कमाना। कलेक्टिंग मनी नहीं आएगा, स्पेंडिंग मनी नहीं आएगा। Making money, man in all may have been prone to this disease, मतलब ये जो चीज है, ये जो नेगेटिव पॉइंट है, ये सभी मैन को हो सकता है। Man in all sphere, stream, areas, ages. देखिए स्फीयर का मतलब होता है क्षेत्र, स्ट्रीम का मतलब भी क्षेत्र और एरियाज का मतलब भी क्षेत्र। मतलब ये तीनों वर्ड सेम हैं, तो सेम वाले जो वर्ड होते हैं वो नहीं आएंगे इसमें, क्योंकि तीनों का ही मीनिंग सेम है, इसलिए एजेस यहां पर आएगा। Man in all ages may have been prone to this disease and indeed we in India may not have been by it. मतलब इंडिया में हो सकता है हम इतना अफेक्टेड ना हो इस सिस्टम से, ठीक है। नेगेटिव चीज से जब आप अफेक्ट होते हैं तो उसके लिए जो वर्ड है वो है इन्फ्लिक्टेड, क्योंकि इन्फेक्टेड का मतलब होता है इन्फेक्शन, तो इन्फेक्शन की बात नहीं हो रही है यहाँ पर। एकम्पनीड का मतलब होता है किसी के साथ जाना, और यहाँ पर चूंकि मे have been लगाए तो थर्ड फॉर्म चाहिए आपको, तो एसोसिएटेड में थर्ड फॉर्म नहीं आएगी। सही आंसर होगा इसमें इन्फ्लिक्टेड।
जितना इंडिया में लोग इन्फ्लिक्टेड हैं इस प्रॉब्लम से, उतना वेस्टर्न कंट्रीज में नहीं है। तो ये इसका मीनिंग हो सकता है। तो ये थे 25 क्वेश्चन। और English Advantage एजुकेशन की ऑफिशियल वेबसाइट शुरू हो गई है जिसका नाम है examinee.in। यहाँ पर मैंने सभी एग्जाम्स के लिए, SSC के लिए, बैंकिंग के लिए मैंने ब्लॉग लिखे हैं और आगे भी मैं इन ब्लॉग्स को अपलोड करता रहूँगा। इंग्लिश सेक्शन के ये ब्लॉग्स हैं, क्लोज टेस्ट, पैराजम्बल, ग्रामर, इनको आप ज़रूर ज़रूर पढ़ें और इनसे आप फ़ायदा उठाएं। इनको आप लैपटॉप, पीसी या मोबाइल पर आप पढ़ सकते हैं। examinee.in website पर ब्लॉग सेक्शन में आपको जाना है और वहाँ पर उसको खोलेंगे तो वहाँ पर आपको सारे आर्टिकल्स आपको दिखाई देंगे। अभी इंग्लिश टू इंग्लिश हैं, लेकिन बाद में मैं हिंदी में भी इन ब्लॉग्स को अपलोड करूँगा, तो इनसे भी आप फ़ायदा उठा सकते हैं। और SSC CGL का 47 सेट्स का पूरा वीडियो सॉल्यूशन, करीब 3000 क्वेश्चन का पूरा वीडियो सॉल्यूशन एक साल की वैलिडिटी के साथ यदि आप लेना चाहते हैं तो उसको आप नीचे दिए गए लिंक से परचेज कर सकते हैं। एक साल के लिए इसका प्राइस केवल 490 रुपये है और इसमें आप करीब 3000 रियल क्वेश्चंस का फुल डिटेल सॉल्यूशंस आपको देखने को मिलेगा। एक ही वीडियो क्लास को आप कितनी भी बार देख सकते हैं, किसी भी टाइम देख सकते हैं और SSC के सभी सीरियस एस्पिरेंट्स के लिए ये एक रामबाण साबित होगा। तो इसको आप जरूर लें और इससे आप फ़ायदा उठाएं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.